Hello guys, how are you all? I hope you all are doing absolutely fine. मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel my hair transplant. आज की इस वीडियो में मैं काफ़ी सारे लोगों का एक कन्फ्यूज़न दूर करने वाला हूँ। लोग मेरे से पूछते हैं कि सर मेरा हेयर फॉल हो रहा है, सर मेरा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो चुका है, क्या मैं prp लूँ या फिर hair transplant के लिए जाऊँ। काफ़ी सारे लोग मेरे से ये भी क्वेश्चन कर देते हैं क्या सर prp लेने से मेरे बाल फिर से नॉर्मल हो सकते हैं, जबकि मैं फ़ोटो देखता हूँ तो ऐसा दिखता है कि बहुत ज़्यादा उनका जो है बाल्डनेस हो चुका है। इस वीडियो में मैं आपका ये क्वेश्चन और ये कन्फ्यूज़न दूर कर दूंगा कि आपको prp लेना चाहिए या फिर आपको hair transplant के लिए जाना चाहिए। और गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि अगर कुछ भी आपको कन्फ्यूज़न है hair transplant के रिलेटेड या फिर prp के रिलेटेड, तो मैंने अपना ये नंबर दिया हुआ है और इसी के नीचे आपको INSTAGRAM की आईडी भी दिख रही होगी। अगर मैं बाई चांस व्हाट्सएप पे रिप्लाई लेट दे रहा हूँ तो आप INSTAGRAM पे जुड़ सकते हो। INSTAGRAM पे जो है काफ़ी ज़्यादा मैं एक्टिव रहता हूँ और बहुत जल्दी रिप्लाई आपको मिलेगा। बात करें prp की, तो prp में आप ही का ब्लड निकाला जाता है और उसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं सेंट्रीफ्यूगल मशीन में, और आपके प्लाज्मा को ब्लड से अलग करते हैं, यानी जो प्लेटलेट रिच प्लाज्मा होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है अपने हेयर के लिए, अपने स्किन के लिए, उसको निकाल के डायरेक्टली जो है आपके स्कैल्प में जहाँ पे भी आपको बाल्डनेस हो रहा है, जहाँ पे भी आपको थिनिंग हो रहा है, वहाँ पे इंजेक्ट किया जाता है। और लोग मेरे से पूछते हैं सर कितने prp ले जिससे कि हमारा जो है बाल नॉर्मल हो जाए। आपको देखो हर किसी का बॉडी रिस्पॉन्स अलग होता है। मुझे दो prp में रिजल्ट दिख रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको भी दो prp में रिजल्ट दिख जाए। हो सकता है कि आपको एक prp में फ़र्क दिखना स्टार्ट हो जाए। कम से कम आपको तीन से पाँच prp लेना चाहिए विजिबल रिजल्ट देखने के लिए। फिर लोग पूछते हैं कि सर prp के साइड इफ़ेक्ट्स भी है, तो prp का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि हम जो है बाहर के कोई भी केमिकल या कुछ यूज़ नहीं कर रहे, तो लाइक बहुत ही सेफ़ है prp लेना। आप prp ले सकते हैं और उससे आपको फ़ायदा दिखेगा। लेकिन बात आती है कि अगर आपका बाल्डनेस ज़्यादा हो चुका है, जहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपका पूरा जो है सर खाली हो रहा है, और आप ये सोचो कि मैं prp ले लूँ उससे मुझे जो है फ़ायदा मिल जाएगा, उससे जो है मेरे फिर से बाल आ जाएंगे, नए बाल उग जाएंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि prp से आपके जो एग्जिस्टिंग रूट है, जो आपके पहले से बचे हुए रूट है, जो मरे नहीं है, वो रीग्रो हो सकते हैं। अगर आपके रूट्स मर चुके हैं, अगर आप बिल्कुल गंजे हो चुके हो, आपके बाल रिसीड हो चुका है, तो आपका prp बहुत ज़्यादा कुछ हेल्प नहीं करेगा। यही आप सोनू के फ़ोटोज़ देख सकते हो, इन्होंने prp लिया था जब इनका जो है थोड़े आगे से जो है रिसीड हो चुका था, तो आपको नज़र आएगा कि इनके जो है फ्रंटल हेयर लाइन में कोई भी सुधार नहीं दिख रहा होगा, लेकिन पीछे के जो बाल है उस पर जो है इन्होंने खुद लाइक एक्सपीरियंस बताया हुआ है। पीछे में जो भी इनके एग्जिस्टिंग हेयर थे उनमें इनको काफ़ी जो है सुधार मिला है और स्ट्रॉन्ग और हेल्दी उनको दिखने लगा था। हम बात करें hair transplant की, अगर हम prp को चेला कहेंगे तो hair transplant को गुरु कह सकते हो, क्योंकि जहां आपका रिसीड हो चुका है, आपके बिल्कुल भी बाल नहीं है, वहाँ पे hair transplant से आपके बाल फिर से आ सकते हैं। अगर आपको नहीं पता और आप नए हो इस चैनल पर तो मैं बता दूँ, मैंने खुद भी hair transplant करवाया हुआ है। मेरा फाइव ग्रेड का बाल्डनेस था, देख सकते हो इस वीडियो में मेरा कितना ज़्यादा जो है बाल चले गए थे एंड मैंने hair transplant करवाया था एंड अब जाके इतना जो है अच्छा बेहतरीन रिजल्ट मुझे मिला है एंड क्या ही बताऊं कितना अच्छा फील होता है। अगर आपको भी hair transplant करवाना है तो बिल्कुल जो है आप करवा सकते हो। कहाँ से मैंने करवाया था, कौन सा क्लिनिक था, कितना मुझे कॉस्ट लगा था, सब जो है डिटेल आपको मिल जाएगा। आप बिल्कुल डायरेक्टली क्लिनिक में कांटेक्ट कर सकते हो। एंड अगर फिर भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं मैं सौरभ भाई से बात करना चाहूँगा तो मैं अगेन बता दूँ, मैंने नंबर दिया हुआ है और INSTAGRAM की आईडी भी दी हुई है, बिल्कुल आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मैं जब भी फ्री होता हूँ आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो मैं बात कर रहा था hair transplant की, तो आपके अगर रूट्स बचे नहीं है वहाँ पे सिर्फ hair transplant ही काम आएगा, prp वहाँ पे काम नहीं आ सकता। तो इस चीज़ को आपको अपने दिमाग में रखना पड़ेगा कि अगर आपके बाल अभी झड़ने लगे या फिर अभी पतले होने लगे, थिन होने लगे, तो वहाँ पे आप prp ले सकते हो। लेकिन ये भी मत सोचना कि prp में एक दो ले लूँगा एंड मेरे बाल बिल्कुल सही हो जाएंगे, उसके बाद मेरे को कुछ भी ट्रीटमेंट या कुछ भी लाइक मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुछ भी चीज़ आपको परमानेंट रिजल्ट नहीं दे सकती। जब तक आप उसको लेते रहोगे तब तक वो तो आपको बहुत फ़ायदा करेगा, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जब आप उसको छोड़ दोगे एंड फिर जो है धीरे धीरे अगेन आपके बाल पतले होते जाएंगे और फिर से गिर सकते हैं। तो अगर आपका लाइक ऐसा कंडीशन है जहाँ पे आपका अभी जस्ट हेयर फॉल स्टार्ट हुआ है तो आप prp और मेडिसिन की तरफ जा सकते हो। लेकिन अगर आपका बाल्डनेस बहुत ज़्यादा हो चुका है, लाइक तीन ग्रेड, चार ग्रेड, पाँच ग्रेड, जैसे सोनू का देख सकते हो, इन्होंने जस्ट अभी hair transplant करवाया था, तो इनका जैसे थ्री फोर ग्रेड का बाल्डनेस था और इन्होंने hair transplant करवाया, इनको क्योंकि prp से और मेडिसिन से बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिला, और मिलता भी कैसे जब इनके रूट्स ही नहीं थे। तो ये चीज़ आपके दिमाग में ज़रूर होना चाहिए कि अगर रूट्स है तो prp मेडिसिन वर्क करेगा, अदरवाइज hair transplant ही आपके पास लास्ट ऑप्शन है। I hope guys इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि आपको prp या मेडिसिन की तरफ कब जो है जाना चाहिए अगर आपका इनिशियल अभी स्टार्ट हुआ है तो। और अगर आपका काफ़ी ज़्यादा बाल्डनेस हो चुका है, थ्री फोर ग्रेड का हो चुका है, तो आपको hair transplant की तरफ ही जाना चाहिए, जिससे कि आपको डिज़ायर रिजल्ट मिल पाएगा, क्योंकि prp और मेडिसिन तब आपके ज़्यादा काम का नहीं होगा। I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई हो और ये वीडियो यहीं तक रखूँगा। अगर आप नए हो और इस वीडियो को अब तक देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आपको मिलती रहेंगी। एंड आपको अगर मेरे जर्नी पूरा टोटल देखना है शुरू से लेके अब तक, तो मेरे चैनल पे विजिट करो आप, पूरा जो है मैंने जर्नी दिखाया हुआ है कि मैं कैसा था पहले, पाँच ग्रेड का बाल्डनेस था मेरा, और अब जो है कितना लाइक सही फील होता है, कितना अच्छे जो है मेरे बाल हो चुके हैं, पूरे आप देख सकते हो। गाइस मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप घर पे रहो, खुश रहो, हेल्दी रहो।